हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत आप सभी की पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग धार्मिक एवं समाज सुधार आंदोलन तथा उसके संस्थापकों की पूरी एक विशेष ट्रिक जानेंगे। और यहाँ पे ये आप सभी होंगे, जब ट्रिक देख लेंगे तो यही बोलेंगे कि क्या ट्रिक है भाई, पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी आपको ये ट्रिक। और एक बार आपने देख ली अच्छे से, मेरी <clears throat> मैं जो बोलता जाऊँ उसको आपने अच्छे से सुन लिया तो हमेशा दिमाग में मेमोराइज रहे, क्योंकि इसी ट्रिक से मैं जब एक बार ये समझा था अच्छे से, इस ट्रिक बनाई थी, तब से मेरे दिमाग में ये फिट और फाइन है। सो आई होप आपको भी ये बेहतर लगेगी ट्रिक और आप भी यही अप्लाई करके अपने एग्जामिनेशन को सूटेबल और अच्छे से कंप्लीट कर पाएंगे। सो वीडियो अच्छा लगे, स्माइल आए आपके चेहरे पे और कुछ नया आप जानें तो लाइक तो बनता है बॉस। और सबसे ज़्यादा अहम बात कि आप मैक्सिमम शेयर कर दीजिए, ठीक है, वीडियो को मैक्सिमम देखने के बाद शेयर करिए ताकि आपके फ्रेंड लोग भी जान सकें कि आप कितने बेहतरीन और बेहतर फ्रेंड के साथ अपनी स्टडी कर रहे हैं। मैं शिक्षक या बहुत बड़ा अपने आप को ज्ञाता नहीं समझता, एज अ फ्रेंड ट्रीट करिए मुझे और फ्रेंडशिप करेंगे तो ही अच्छे से हम लोग एक दूसरे को समझ पाएंगे और अच्छे से पढ़ा पाएंगे। सो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं वीडियो को। <clears throat> ये है ट्रिक। इसके पहले अगर जो फ्रेंड इसके बारे में कंप्लीट एनालिसिस करना चाहते हैं, सारे समाज सुधारक, चाहे वो हिंदुओं के समाज में हो, चाहे मुस्लिमों के समाज में हो, चाहे दलितों के समाज में हो, तो वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके जहाँ पे सामाजिक का एक स्टैटिक पोर्शन है वहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा कम्प्लीटली। यहाँ पे सबसे पहले हम सो फ्रेंड्स तैयार रहिएगा ट्रिक जानने के लिए। देख लीजिए सबसे पहले क्या है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। कैसे याद रखेंगे, मैं जो बोलता जाऊँ ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे ब्रह्म राजा, आर्य दया, राम विवेक और प्रार्थना आत्मा सबसे इंपॉर्टेंट है। इसी से मैक्सिमम टाइम्स क्वेश्चन पूछते हैं, चाहे कोई भी वनडे एग्जाम्स हो, चाहे आपका UPPSC में भी स्टैटिक पोर्शन में, जीएस पेपर्स में पूछे जाते हैं। सो ध्यान से सुनिएगा। अब यहाँ पे ब्रह्म राजा है तो याद रखिएगा कि राजा कैसा होना चाहिए, ब्रह्मा के समान। पहली लाइन, राजा कैसा होना चाहिए, ब्रह्मा के समान। तो राजा से राजा राम मोहन रॉय और ब्रह्मा से ब्रह्म समाज। ठीक है फ्रेंड्स, गॉट इट। नेक्स्ट आते हैं, ये पकड़ लिया ना, राजा कैसा होना चाहिए, ब्रह्मा के समान। नेक्स्ट आते हैं आर्य। आर्य कैसे थे, दयावान। आर्य कैसे थे, दयावान। आर्य आए थे ना सबसे पहले हमारे भारत पे आर्य आए थे, इसलिए इसका आर्यावर्त नाम था भारत का। तो आप याद कर सकते हैं, आई होप आपको समझ में आया होगा। आर्य कैसे थे, दयावान थे। तो आर्य से आर्य समाज, दया से दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट है राम विवेक, जिसमें आपको क्या ट्रिक लगानी है कि राम जी कैसे थे, विवेकशील व्यक्ति थे, व्यक्ति व्यक्ति के रूप में तो आए थे यहाँ पे मानव के रूप में। तो राम जी कैसे थे? विवेकशील व्यक्ति थे। राम जी कैसे थे? विवेकशील व्यक्ति थे। राम से रामकृष्ण मिशन और विवेक से विवेकानंद जी या स्वामी विवेकानंद, ठीक है। और लास्ट है आपका प्रार्थना आत्मा से क्या होगा कि प्रार्थना कैसी होनी चाहिए? आत्मा से होनी चाहिए। सब बोलते हैं ना कि आत्मा से ही प्रार्थना करेंगे तभी तो भगवान सुनेंगे। तो आत्मा के प्रार्थना कैसी होनी चाहिए? आत्मा से होनी चाहिए। तो प्रार्थना से प्रार्थना समाज, आत्मा से आत्माराम पांडुरंग। ये समाज है और ये इनके संस्थापक हैं। फिर से एक बार ये ट्रिक देख लीजिए, मैं बहुत बड़ी वीडियो नहीं बनाऊंगा, इतनी शॉर्ट वीडियो है कि आपको बस एक बार देखनी है पूरी कम्प्लीटली। ब्रह्म राजा से क्या हो जाएगा कि ब्रह्मा के समान राजा, राजा कैसा होना चाहिए? ब्रह्मा के समान होना चाहिए, ठीक है। ब्रह्म राजा से राजा कैसा होना चाहिए? ब्रह्मा के समान। आर्य दया से आर्य कैसे थे? दयावान। राम विवेक से, राम जी कैसे थे? विवेकशील व्यक्ति थे। और प्रार्थना आत्मा से प्रार्थना कैसी होनी चाहिए? आत्मा से होनी चाहिए। बस ये ट्रिक है और आपने पकड़ ली तो सारा का सारा हो जाएगा। सो, ये वीडियो थी फ्रेंड्स, और I hope आपको बहुत अच्छा लगा होगा, कुछ नया जाना होगा आपने। सो, अगर आपको अच्छा लगा होगा तो अपने मैक्सिमम फ्रेंडों को टैग करिए, व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप सब जगह शेयर करिए और मैक्सिमम लोग को कहिए कि आइए और ज्वाइन होइए Rai Educational चैनल में और अपने सफलता की गारंटी खुद लिखिए, खुद एब्जॉर्व करिए। So thank you so much friends.